बल्कि सर ब्राह्मण जिस जगह गाड़ा है, वहाँ मैंने एक छोटा सा पीपल का पेड़ लगा दिया है।
ना कोई ट्रायल, ना कोई मुकदमा, सीधे गोली मार के इनकी हत्या कर देनी चाहिए।
तो ऐसा नहीं लगा कि उसको राजा कोलंदर कोई पश्चाताप है।
हैवान, नरपिशाच, नरभक्षी, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि ऐसे इंसान के लिए यूज किए जाते हैं जिसे किसी दूसरे इंसान का मांस खाने में मजा आता हो और ये बस अपने शौक के लिए लोगों को मारकर खा जाया करते हैं। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि ऐसे लोग बिल्कुल आपकी और मेरी तरह दिखते हैं और हम लोगों के बीच में ही एक आम आदमी की तरह रहा करते हैं, जिसका पता किसी को भी तब तक नहीं चलता है जब तक कि इनके करतूतें लोगों के सामने नहीं आती है। मांस खाने वाले लोगों पर अक्सर हॉलीवुड में अनेकों मूवीज बनाई जाती है, लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाओगे कि ऐसे कुछ इंसिडेंट्स हमारे इंडिया में भी हुए हैं और इन्हीं दिल दहला देने वाली घटनाओं में से एक को अंजाम दिया था राजा कोलंदर ने। राजा कोलंदर एक ऐसा शख्स जिसका नाम लेते ही लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। राजा कोलंदर को उसके असली नाम से ज्यादा साइको किलर, इंसान की शक्ल में हैवान, खूनी दरिंदा, इन सब नामों से जाना जाता है। वो अपराध सिर्फ इसलिए नहीं करता या फिर अपराध को करना उसकी फितरत थी, बल्कि अपराध उसकी मानसिक खुराक थी। हत्या तो बहुत से अपराधी करते होंगे, लेकिन इंसान को मारकर उनका भेजा खाने वाला ये नरपिशाच शायद इकलौता होगा। राजा कोलंदर लोगों को बहला फुसला के अपने फार्म हाउस में बुलाता था, फिर वो उनका बेरहमी से कत्ल करके विक्टिम के दिमाग को उबालकर उसका सूप या फिर राजा कोलंदर की भाषा में कहे तो उसके दिमाग का रस पी जाया करता था। राजा कोलंदर इतना ज्यादा दरिंदा था, आप इसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि वो दो लोगों को मारकर दोनों के इंटेस्टाइन निकालकर कंपेयर किया करता था कि किसकी इंटेस्टाइन ज्यादा बड़ी है, और जिसकी इंटेस्टाइन ज्यादा बड़ी होती है वो उसे भी खा लिया करता था। तो राजा कोलंदर ऐसा क्यों करता था, क्या मकसद था उसका, और क्या वो कभी पकड़ा गया या नहीं, ये जानने के लिए आगे वीडियो में बने रहिए। कहानी इलाहाबाद के एक छोटे से गांव बेरी से शुरू होती है, जहां पर धीरेन्द्र सिंह नाम का एक व्यक्ति अपनी प्रेग्नेंट पत्नी को अच्छी जिंदगी देने के लिए और अच्छी नौकरी पाने के लिए गांव से इलाहाबाद जा पहुंचा, जहां पर वो एक कमरा किराए पर लेकर आज अखबार नाम के एक लोकल न्यूज एजेंसी में जर्नलिस्ट था, जिसने काफी सारे माफियास का भांडा फोड़ा था। फिर तेरह दिसंबर की रात को धीरेन्द्र अपने रूम पार्टनर को ये कहकर गया कि वो अपने गांव जा रहा है और अगले दिन यानी कि चौदह तारीख को वापस आ जाएगा। लेकिन तारीख चौदह से पंद्रह हुई और पंद्रह से सोलह, और इसकी चिंता जब उसके साथ ही काम करने वालों को हुई तो उन्होंने धीरेन्द्र के घर पर पूछताछ की तो उन्हें ये पता चला कि धीरेन्द्र अपने घर पर कभी आया ही नहीं था। पुलिस में जब धीरेन्द्र के गायब होने की रिपोर्ट की तो पुलिस ने उस पर एक्शन लेना चालू किया और इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे।
ऑफिसर नारायण त्रिपाठी, उन्होंने जब धीरेन्द्र के मोबाइल की कॉल डिटेल निकाली तो उनमें से एक नंबर उसके गाँव का ही था। जब पुलिस ने उस नंबर पर कॉल करके पूछा तो पता चला कि ये लैंडलाइन नंबर फूलन देवी नाम की एक औरत का है, जो कि जिला पंचायत की मेंबर थी और उस औरत का मायका धीरेन्द्र का गाँव ही था। फूलन देवी के पति का नाम था राम निरंजन और पुलिस का शक राम निरंजन पर इसलिए पहुँचा क्योंकि राम निरंजन सीओडी ऑफ़िस में एक फोर्थ क्लास की पोस्ट पर काम करता था, लेकिन उसके पास में स्कूटर, टाटा सुमो और कमांडर जीप जैसी गाड़ियाँ थी, जो कि उस समय किसी पैसे वाले इंसान के पास भी होना बहुत बड़ी बात थी। पुलिस ने जब फूलन देवी से पूछताछ की तो उसने बताया कि उसकी धीरेन्द्र से फ़ोन पर कोई बात नहीं हुई थी तो फिर धीरेन्द्र से लैंडलाइन पर बात किसने की होगी? और पुलिस को ऐसा लगा कि होना हो, ये राम निरंजन ही होगा। राम निरंजन टाटा सुमो से कहीं भागने की फिराक में था और पुलिस जब पेट्रोलिंग पर थी तो उन्हें एक ग्रीन कलर की टाटा सुमो मिली और उसे चला रहा था राम निरंजन और उसका साला, यानी कि उसकी बहन का भाई वक्षराज। पुलिस राम निरंजन को पूछताछ करने के लिए जब थाने पर लाई तो पता चला कि राम निरंजन सीओडी में काम करने वाला एक सीधा साधा इंसान है, जो कि एक पिगरी फार्म में चलाता है। और एक नज़र में तो ऐसा लगा कि पुलिस किसी गलत आदमी को उठाकर ले आई हो। पुलिस घंटों तक राम निरंजन से पूछताछ करती रही, लेकिन वो ये मानने को तैयार ही नहीं था कि उसने धीरेन्द्र से बात की या उसका कत्ल किया। और तभी राम निरंजन का साला वक्षराज नर्वस दिखाई दे रहा था और सडनली पुलिस ऑफिसर की नज़र उसके जूतों पर पड़ी, जो कि देखने पर ही लग रहे थे कि ये जूते दो या तीन हज़ार से कम के नहीं होंगे। वक्षराज से जब पुलिस ने उसके जूतों की कीमत पूछी, वक्षराज ने उन्हें ढाई सौ रुपए के बताए और तब पुलिस का शक और गहरा हो गया। अब फिर कई घंटों के टॉर्चर के बाद में ये पता चला कि राम निरंजन ने धीरेन्द्र को मार डाला है। सीधे साधे से दिखने वाले राम निरंजन को ही लोग राजा कोलंदर के नाम से जानते थे। राजा कोलंदर से पूछताछ करने पर उसने बताया कि वो गाड़ियों को लूटकर ड्राइवर की हत्या करने का गिरोह चलाता है और जिस टाटा सुमो के साथ में वो पकड़ा गया था, वो रायबरेली के एक आदमी को मारकर उसने लूटी थी। उसने कई अपराध को स्वीकार किया, लेकिन धीरेन्द्र की हत्या के बाद उसने नहीं कबूली। और फिर पुलिस ने उसे मानसिक रूप से तोड़ना शुरू किया और उसकी पत्नी और बच्चे को थाने लाए। और यहीं पर राजा कोलंदर ने यह कबूला कि उसने एक गर्भवती औरत के पति और तीन साल के बच्चे के पिता धीरेन्द्र को मौत की नींद सुला दिया है। पुलिस ने जब राजा कोलंदर से धीरेन्द्र को मारने की वजह पूछी तो उसने बस यही कहा कि धीरेन्द्र को उसके काले कारनामों के बारे में पता चल गया था और कहीं वो इसके बारे में अपने अखबार में न छाप दे और इसीलिए उसने यानी कि राजा कोलंदर ने धीरेन्द्र को मारना ज़्यादा ज़रूरी समझा। राजा कोलंदर ने बताया कि उसने धीरेन्द्र को अपने पिगरी फार्म में बुलाया और अपने साले को उसके लिए चाय लाने को भेजा और फिर पीछे से एक देसी तमंचे से उसके साले ने उस पर गोली चला दी। और फिर उन दोनों ने धीरेन्द्र की डेड बॉडी को यूपी से होते हुए एमपी के रीवा ज़िले में उन्होंने उसकी बॉडी फेंकी और उसका सर काटने के बाद में उसके कपड़े निकाले और उसके सर को एक पॉलिथीन में बांधकर पास ही के एक तालाब में फेंक दिया।
पुलिस को गुमराह करने के लिए RAJA KOLUNDAR ने यह भी बताया कि उसकी पत्नी और धीरेन्द्र में नाजायज संबंध थे, लेकिन उन दोनों की उम्र में काफी ज्यादा डिफरेंस था और इस वजह से पुलिस ने RAJA KOLUNDAR की बात को नकार दिया। अब हैरानी की बात यह थी, RAJA KOLUNDAR की पत्नी फूलन देवी का असली नाम गोमती देवी था और फूलन देवी नाम RAJA KOLUNDAR ने ही अपने मन से रख दिया था ताकि उसकी पत्नी का नाम चर्चा में रहे। लेकिन ये कहानी यही नहीं खत्म होती है। पुलिस जब उस मर्डर के वेपन को ढूँढने के लिए RAJA KOLUNDAR के फार्म पर गई तो वहां पर छानबीन के दौरान उन्हें वहां पर एक डायरी मिली और उसके फ्रंट पेज पर लिखा था राजा की डायरी। और यहीं से ये कहानी एक और गंभीर मोड़ ले लेती है। डायरी पढ़ने पर उसमें धीरेन्द्र का नाम लिखा हुआ था, मतलब कि RAJA KOLUNDAR एक डायरी मेंटेन किया करता था जिसमें वो अपने हर गलत काम का रिकॉर्ड रखा करता था। लेकिन धीरेन्द्र का नाम डायरी पर चौदहवें नंबर पर था और उससे पहले उस डायरी में तेरह और लोगों के नाम लिखे हुए थे, यानी कि राजा ने धीरेन्द्र से पहले तेरह और लोगों की जानें ले ली थी, जिसके बारे में आज से पहले किसी को भी कोई खबर नहीं थी। उस समय मोबाइल फोन और टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा विकसित नहीं हुई थी और तब RAJA KOLUNDAR गाड़ियां लूटने का गिरोह चलाया करता था। वो पहले तो गाड़ियों को लूटता, फिर ड्राइवरों को मौत के घाट उतार दिया करता था, जिसके बाद वो इन्हीं चुराई हुई गाड़ियों को बेचकर पैसा कमाया करता था। और तो और उसने कई लोगों को ब्याज पर पैसे भी बांट दिए थे। खैर, अब डायरी वाली बात पर वापस आते हैं, जहां पर हमने धीरेन्द्र के अलावा तेरह और नामों को देखा था। RAJA KOLUNDAR से इस बारे में पूछा गया तो उसने इन हत्याओं को करने से मना कर दिया, लेकिन उसकी डायरी पर उसी की हैंडराइटिंग थी और उसके ही साइन थे, और इसलिए उसे मानसिक रूप से तोड़ने के लिए जब उसे पूछा गया कि इन लोगों के नाम इन डायरी में कैसे आए हैं, तो बख्शराज बताता है कि इन तेरह लोगों को उन्होंने पहले ही मार दिया है। डायरी में पहला नाम के एल श्रीवास्तव का था और जब जांच आगे बढ़ी तो पता यह चला कि के एल श्रीवास्तव RAJA KOLUNDAR की गिरफ्तारी के तीन साल पहले से गायब है। वो एक दिन अपने घर से निकला तो था, लेकिन आज तक वापस नहीं आया था। कोलंदर ने यह भी बताया कि श्रीवास्तव उसके साथ में ही काम किया करता था, जिसने उसे कुछ पैसे उधार दिए थे, और के एल श्रीवास्तव उसे पैसे लौटाने के बजाय ये कहता था कि मेरी खोपड़ी लाला की खोपड़ी है और मुझे से पैसे निकलवाना इतना आसान काम नहीं है। और बस इसी के चलते RAJA KOLUNDAR ने के एल श्रीवास्तव को अपने पिगरी फार्म पर बुलाकर उसे भी मौत के घाट उतार दिया। पहले तो उसने श्रीवास्तव का सर उसके धड़ से अलग किया और उसके बाद RAJA KOLUNDAR ने श्रीवास्तव के सर से उसके भेजे को निकालकर उसे पानी में उबाला और भेजे के साथ साथ उसका रस खुद पी गया, क्योंकि राजा का ऐसा मानना था कि लाला के दिमाग को पी लेने से उसका दिमाग भी उसके जैसा हो जाएगा। और उसके बाद में के एल श्रीवास्तव के मृत शरीर को वहीं पर उसने अपने फार्म में एक पेड़ के नीचे दफना दिया। पुलिस जब उस फार्म पर गई और उन्होंने वहां पर खुदाई की तो उन्हें वहां पर एक कंकाल मिला, लेकिन खोपड़ियां वहां पर दो थी और दोनों खोपड़ियों को कोलंदर ने कलर करके रखा हुआ था। एक खोपड़ी को लाल रंग से रंगा था तो दूसरी खोपड़ी को सफेद रंग से। लाल रंग वाली खोपड़ी लाला यानी कि श्रीवास्तव की थी और सफेद रंग की खोपड़ी थी डायरी पर लिखे दूसरे नाम वाले आदमी की, जो था मोहम्मद मोइन। मोइन भी RAJA KOLUNDAR के साथ में काम किया करता था और उसे भी कलंदर ने पैसे दिए थे।
राजा कोलंदर ने फिर उससे पैसे मांगे तो मोइन ने यह कहकर उसे मना कर दिया कि मैं वशीकरण और सम्मोहन विद्या जानता हूँ और मुझे से पैसे निकलवाना इतना आसान काम नहीं है। राजा कोलंदर उसे फिर बातों में फंसाकर यमुना के रेलवे पुल पर लेकर गया और उसका शरीर को काटकर उसके धड़ को पानी में फेंक दिया। राजा कोलंदर मोइन के भी सिर को अपने फार्म हाउस पर लेकर आया और उसके भी सर को उसने पहले पकाया और फिर उसके दिमाग का रस वो पी गया। फिर ऐसे ही करके राजा कोलंदर ने कई लोगों को मारा और उसकी डायरी में जिन जिन भी लोगों के नाम थे, वो या तो गायब हो गए थे या फिर उनका मर्डर हो गया था। राजा कोलंदर इस तरीके से लोगों को मारता था कि उनकी पहचान ही ना हो। फिर एक बार कोलंदर चित्रकूट में घूमने के लिए गया और वहाँ पर उसे कुछ लोगों के पास में कमांडर जीप देखी और उस जीप को अपना बनाने के लालच में उसने संतोष शुक्ला और अशोक कुमार को मार डाला। ये दोनों गाड़ी के ओनर ब्राह्मण कम्युनिटी से आते थे तो कोलंदर को लगता था कि ब्राह्मण खाना बहुत खाते हैं तो उनकी इंटेस्टाइन बड़ी होती है और इसी के चलते राजा कोलंदर ने उन दोनों को भी मौत के घाट उतारा और दोनों के इंटेस्टाइन को उनका पेट फाड़ के निकाल लिया। उसने दोनों के इंटेस्टाइन को कंपेयर किया कि किसकी बड़ी है और फिर वो उसे खा गया। अब राजा कोलंदर को जब कोर्ट में जज के सामने पेश किया गया तो वो ऐसे अपने कत्ल गिना रहा था जैसे कि उसके लिए ये बस एक आम बात हो। लेकिन बाद में वो अपने बयानों से मुकर गया और आज तक उसका ऐसा मानना है कि उसने किसी को भी नहीं मारा है और वो बेकसूर है। उसे तो बस पुलिस के द्वारा फंसाया जा रहा है। राजा कोलंदर ने 1997 से 2000 तक इन तीन सालों में चौदह हत्याएँ की और इन सब हत्याओं का खुलासा हुआ पत्रकार धीरेन्द्र सिंह की हत्या करने के बाद में। वैसे तो राजा कोलंदर ने सभी हत्या करने के अलग अलग कारण बताए थे, जैसे कि धीरेन्द्र को उसने मारा क्योंकि उसके, उसकी वाइफ फूलन देवी से नाजायज संबंध थे। केएल श्रीवास्तव और मोइन को पैसे न वापस मिलने के लिए मारा था और संतोष शुक्ला और अशोक कुमार को उसने इसलिए मारा था उनकी कमांडर गाड़ी चोरी करने के लिए। लेकिन ऐसा करने की असली वजह कुछ और ही थी। हमने मूवीज़ में देखा होगा कि serial killer अपनी इमेजिनरी दुनिया में जीते हैं और ये बात साइकोलॉजिस्ट भी मानते हैं। ठीक यही कंडीशन थी राजा कोलंदर यानी कि राम निरंजन की। राजा कोलंदर कोल ट्राइब से बिलोंग करता था और उसने खुद ही अपना नाम राम निरंजन से राजा कोलंदर कर लिया था। और राजा कोलंदर का मतलब होता है कोलो का राजा। उसने अपनी पत्नी गोमती देवी का नाम फूलन देवी करवा दिया था ताकि उसका जिला पंचायत सदस्य के इलेक्शन में दबदबा बढ़े। और तो और राजा कोलंदर खुद भी एमएलए बनने के इच्छुक था। राजा कोलंदर अपने इतनी ज़्यादा इमेजिनरी वर्ल्ड में जीता था कि उसने अपने बच्चों के नाम अदालत और जमानत रखे थे, जो कि नॉर्मल से काफ़ी ज़्यादा अलग है। कोलंदर अपने एरिया के सभी लोगों में अपना वर्चस्व साबित करना चाहता था और इसीलिए वो टाटा सुमो गाड़ी चलाया करता था, क्योंकि उस समय टाटा सुमो में चलना एक स्टेटस सिंबल माना जाता था। कुल जाति एक ट्राइब से बिलोंग करती है और छोटी कास्ट होने के बाद भी अपने से बड़ी कास्ट वालों को पैसे उधार देकर उसे ऐसा महसूस होता था कि उसके पास में उनसे ज़्यादा पावर है। लेकिन कहते हैं ना, बुरे कामों का अंजाम बुरा ही होता है। राजा कोलंदर 2001 से अभी तक जेल में है और उस पर मुकदमा अभी भी चल रहा है।
लेकिन अभी तक ये बात साबित नहीं हुई कि वो इंसान का मांस खाने वाला नर पिशाच है या नहीं। जेल में राजा कोलंदर का रवैया बिल्कुल नॉर्मल लोगों के जैसा ही रहा करता था और उसे देखकर कभी ऐसा नहीं लगता था कि वो कभी किसी को मार भी सकता है। और ऐसा कहना है उन्नाव जेल के कैदियों का, जो कि राजा कोलंदर के साथ जेल काट चुके हैं। राजा कोलंदर मांस खाने वाला नरपिशाच है या नहीं, ये बात तो उसी को पता होगी। लेकिन जो पत्रकार धीरेन्द्र के परिवार के साथ में हुआ, उसकी भरपाई कौन करेगा? धीरेन्द्र एक अच्छे भविष्य को पाने के लिए गाँव से शहर गया था और वो भी अपनी गर्भवती पत्नी को छोड़कर। धीरेन्द्र की मौत के बाद में उसकी पत्नी का भी एक्सीडेंट हो गया और वो भी मारी गई और उस समय धीरेन्द्र का एक तीन साल का बेटा भी था। तो क्या कसूर था धीरेन्द्र, केएल श्रीवास्तव और मोहम्मद मोइन जैसे लोगों का? सीधा साधा सा दिखने वाला ये आदमी एक खुखार दरिंदा हो सकता है, किसी को भी इस बात पर विश्वास नहीं था। और ऐसे कितने लोग घूम रहे होंगे जिनके दिमाग में क्या क्या चल रहा होगा और ये बात बस उन्हें ही पता है। दोस्तों, वीडियो को इसी के साथ में खत्म करते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर जरूर करना और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना ताकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। तो अब आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। जय हिंद।
कैसे हैं? थोड़ा राइट में आइए।